वेलकम टू समार्ट PCV सर्विस तो आज की वीडियो में हम प्रपेर करने वाले हैं F9 का एरर तो जैसे गया उदेशव की ये 5 स्टार की जो है ये PCV है बोधरेज की और इसके अंदर जो है वो DC फैन मोटर लगा हुआ है हमारा कमप्रेशर जो है वो ओन हो है हमने जो है इक आउडो लगा रखा है लोड के उपर चेक करना के लिए और ये उसकी VL DC फैन मोटर जो की नहीं चल लगा है तो इसके अंदर जो है वो एरर आने ही वाला है तो प्रेशर बंद हो हुए है तो हम आइडर जेखेंगे कि यह कितने टाइम जो है वो बिलिंक करता है वान टू ट्री सो आई सिट्स सेवन एत नाइन टेन लेवन त्वैन त्वैन तो बारे बार देखेंगे हैं हमारी एलडी जो है वो बिलिंक कर रही है एफ नाइन का एडर जो इंडूर में आए बहुत टाइम के बाद और यह आउड़ डेसी फैन फॉर्ट इस से रिपेर करने से पहले हमें जो है इसके सरकट को असानी से समझेना चाहिए कि यह यहाँ पर सैनो मोटर जो है वो हमारा कैसे रंड करता है क्योंकि इसके अंदर जो है सरिफ एक ट्रांजिस्टर से जो है इस सैनो मोटर को जो चलाया जाता है तो सबसे पहले हम चलते हैं अपनी लैपटाप की स्कीन के उपर इस सरकट को जो है वो डाइगराम की हैल्प से समझेंगे तो दोस्तों वीडियो को पूरा और दियान से देखिए को कि अगर आप कोई भी फर्ल्ट स्टेप वाई स्टेप अगर सॉल्व करना है तो आपको PCP केंदर जो ट्रेसिंग है वो जुरूर आने चाहिए मैंने ट्रेसिंग के उपर बहुत सारी वीडियो बना चकी है और ट्रेसिंग करने के बाद जो आप अपने हाग खुद का डाइगराम है वो बना सकते हैं जरी शुरू करते हैं यह हमारी सबसे पहली पीन है यहां पर हमें मिलने चाहिए हैं 325 वोल्ट या 320 या 300 और यह दूसरी पीन हमारी ग्राउंड है उसके बार यह बीसी सी है यहां पर हमारे जो 15 वोल्ट होते हैं यहां पर है हमारी बीएस्पी जो नहीं आ रही है को कि मोटर जो हमारी वो चल नहीं रही है और यहां पर होती है हमारी फीडवैग तो इनके सारे जो बोल्ट है वो ह कोई दिक्कत नहीं है यह स्थीज़ है तो यहां से जो सिंगनल आएंगे यह हमारे आते हैं इस बेस के उपर तो आप यहां पर इसका जो देख सकते हैं यह एक एंपन ट्रांजिस्टर है जल इसके बेस के उपर पॉस्टेव आएगा तो यह अन होगा और इसके मीटर पर तो और यह ग्रांड यहां पर आ जाता है तो यानि की और यह यह रिजेटर लगी है यह हमारी 5-1 K की है जो लगी है हमारी 15 वोल्ट से तो बेसे पर डिरेक्ट चले गए अब इसकी के उपर कैसे जाएंगे ठीक है तो यह होगी हमारी 15 वोल्ट तो इसके क्लेक्टर पर है अग तो यह यह बीएज़ च्र्राइफ बेंटर करने लागे हैं 입니다 उपर वुद इसकी ऊपर यहान पर एक क्रिस्टर नगी होथा है वламोथAR ऑन्हारीं से Core विएडर और एकी इस registr के तरू जो हमारी है वो जाती है यहां से यानि आभ देखें के तो पॉस्टीव की तरप से यह दो हो गई यह 2 के एक 5 और भान का यहां पर हमारा जो है divider बनेगा और divider के जो बोलते हैं वो इस ऩो के एक हमारे हमारे BSP के उपर जाएंगे यानि कि हमें स्टार्टिंग के अंदर इस पे इसके बेस के ऊपर हमें कुछ ना कुछ मिली वोल्ट है वो मिलने चाहिए ताकि यह ट्राजिस्टर जो है ऑन रहे जब जी ऑन रहेगा तो यह ग्राउंड जो है यह यहां पर रहे तो यानि कि हमारे और कि अंदर हो सकता है यह ट्राजिस्टर तो HON यह रहता है कोंकि हमारे जो मोटर है वो तो डिरेक्ट चल नहीं रहे है यह तो एक जो पॉइंट ही है हो। यह ट्राजिस्टर भी हम जो PCP के अंदर चेक करेंगे। तो अब होता है जब हमारे सिगनल हमारी I hear DCPन को चलाना होता है तो एक सिंगनल बेचता है जो सिंगनल होता है ग्राउंड में क्योंकि पॉजिटिव तो यहां पर जो है अगर आप देखेंगे तो यह शायद यहां पर हमारी रिस्टर कुछ यहां पर जितने भीopping उते हैं उसका 50 affected गलती घृष Quest का उपर मिलेंगे जो इन्सी जब सब्सक्राइब करेंगे तो यहां पर घ्राउंड तो इस रिस्टर के यहां भी आएगा तो यानि यह आप ओ जाए ऐसे ही यह OFF होगा इसका अमिटर और कलेक्टर जो है वो डिसकनेक्ट हो जाएंगे और यहां से ग्राउंड हट जाएगा इस पिंच से तो यह वाली जो बोल्ट है जाएंगे फाइफएफ़न वण के लूँकि रिजिस्टर से 15 बोल्ट के साथ यहां पर जो इस तरह से फिलो क करेंगे यहां पर जो है वो ग्राउंड से लगीया तो यहां पर इसको मोटर को स्मूथ करने के लिए अ तो हमारे वोल्टे यह वो इस चरह से फुलोगर करके हमारी व्यस्वी पे आते हैं, तो पसकी मरा रिजिस्टर यह हो गई। और यह हो गया है यह सारी डिजिस्टर जो हमें अब हम पसकी में प्रेंट चेक करेंगे, डाइगराम पर मैंने आपको समझा दिय है कि कैसे काम होता है स्टार्टिंग की कंडिशन में जब मोटर हमारी आफ होती है तो यह ट्राजिस्टर ऑन होना चाहिए इसके बेस के उपरा कमिली वोल्ट पिलने चाहिए जहां पर जो है सारे टेस्ट पॉइंट भी बने हुए में और हम सरक्ट डाइगराउं को फॉल्लो करते हुए स्टैप बाए स्टैप जो है हमारा बी फैल डेसी की जो पावल नमस को रेक्तिफाइ करें गे आज जिक हैँ हमारी इस पाज़ो पिंने के ऊपर जो मारी रिक्वार्मेंट है वह क्या है जो हमारे वोल्टेज यहां पर तो यहां पर यहां पर चेक करना तो यहां से एक फ्यूज लगा होता है यहीं पर चेक कर लेते हैं तो 320 मेरे पास आ रहे हैं उसके बाद तो ग्राउंड ही है तो अल्ड़री हमने ग्राउंड पर रखा है तो यहां पर हमें मिलने चाहिए 15 वोल्ड तो यह भी विल्कुस आई है और यह तो बीएस भी है फिलाल अभी तो वन नहीं आएगी और यहां पर जो है हमारी 3.3 वोल्ड होती है यह फीड़ वैक के लिए है तो अब देख लिए यहां फिर 200 कुछ मिली वोल्ड हो कि मोटर इसके साथ कनेक्ट है और मोटर को रूटर है वह ऐसी जगे खड़ा है कि आप बुष्ज़िंदे कि अगर हम Chris में से मोटर को घुमाऊंगा ढ woh tan यहां पर हमें आपको लिख्या देता है यह वर अगर मैं से हासं से गुंआऊगा तो यहाँ पर 3 ON आब देखने तो 3one 3o यहां पर आ गए ठीक है तो आपको इसमें कनिफूज नहीं होना है मोटर जलेगी तो यही पेट्रों जो आपको ऐसे बनता है ठीक है तो यह चो हमारी सही होगे अब हम इसे कर लेते हैं आफ चाहस करदो हैं यहां पर जितनी भी रिश्टर लगी होई है तो हमें इन सभी को चेक करना ए यहां पर जो हमारी 15 wspól से रिश्टर आती यह होती है हमारी 5.1 kilo UMP की तो अगर आप देख में तो यह कम दिखा ऒरा है तो यह यह सही है और उसके बाद जो है जो हमारी 3.3 वोल्ट से इसके बेस कुछ आफ रखने के लिए रिजिस्टर आती है तो 3.3 वोल्ट से होती है वो भी है हमारी 5.1 किलो तो ठीक है ये भी 3.6 बता रही है तो ये डिवाइडर वाली हमारी रिजिस्टर है जो 5.1 किलो जो ग्राउंड से लिए तो ये भी सही है और उसके बाद ये प्रिजिस्टर यहां पर होती है हमारी जो इसके बेस के साथ लगी होती है बेस और ग्राउंड के बीच में और यहां पर जो है हमारे सिंगनल लाते हैं ये टू की लों की रिजिस्टर है जो एमसे उसे हमारे सिंगनल लाते हैं इ यह हमारा एक ट्रांजिस्टम के बेस ट्रैवु थेना के लिए, तो रीस्टर तो उमारी कोई भी खराब नहीं निकली страшождता है है यहुए अधे चकर लेते हैं तो यह defenseactor पौस्टिफ पर आप रखने है यह बहुत इसी bratLEC mijटत है जो नाग के ज़ेए पोल्स से आनी होता इसके लिए में पर रखने है तो हमें गज़ सब्सक्राइब करें है थाय। तो अभी तो फिलाल कुछ बचता नहीं अगर आप देखेंगे तो हमारे पास सही है सारी रिजिस्टर भी सही है तो हम चेक कर लगते हैं कि यह हमारे मिलीच तक भी पहुंच रहे हैं कहीं हमारा ट्रेक तो खराब नहीं है तो, यह तो यह रिजिस्टर जो है इस jumpर पे आती है यह हमारी MCU के तरव जाती है यहां से यह तू गिलाूं की Čटिर है और यह Jumper यहां से नहीं कεया जाता है और यह यहां से होते हुए यहां पर जो है हमारी अनगे यह बेस जिरॉम की रियोस्टर तो यहां पर भी है वो डीडिंग हमारी यह चैनल रही तो यानि कि यह रिजिस्टर भी हमारी सही है एक जीरो उनकी रिजिस्टर यहां पर जो है वो लगी है तो इसके बाद तो है यह डारेक्ट हमारी चले जाती है इस फर्स्ट पिन पर इस साइड सी के जो फर्स्ट पिन है यहां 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 आप यानि हमारी टेस्टिंग के अंदर तो पुछ भी खराव नहीं निकला इस बीसी भी में तो अब क्या किया जाए जालिए इक बर इक इसको जो फिर से बाउन करके जो हम देखते हैं अब यह ज जब जे एंसी सिंगनल बेज़ेगा तो यह ग्राउंड में बेज़ेगा तो एक हमें ग्राउंड पर रखनी है तो सबसे पहले हमें इसे बेस के ऊपर देगना हों कि बेस पर तो हमारे पॉस्टिव आ रहा है अब यह शेसो बतीस मेली वोल्ट यहां पर रहें यानिकि यह तो आन है और हमारे क्लेक्टर के ऊपर जो है वह मीटर वाला ग्राउंड आया होगा तो इसलिए यहां पर जीरो वोल्ट है तो यह टांजिस्टर तो अन है और यहां पर लगी रही है यह तो के जो हमारे आती है MCU की तरफ से तो जो MCU को यह मोटर को चलाना होगा तब वो ग्राउंड बेज़ेगा इसी रिजिस्टर के उपर तो यह वही वाले जो इसके बेस के उपर जो डिवाइडर बन था उसी वाले वोल्ट है जो है हमें यहाँ पर भी मिलेंगे जब यह MCU यहाँ से ग्राउंड बेज़ेगा तो यह जो 1.3 वोल्ट आप देख रहे हैं यह ड्रॉप हो जाएंगे यह कुछ मिली वोल्ट में चले जाएंगे जिससे मारा यह ट्राजिस्टर बार बार आफ होगा इस MCU को जो है इसे आफ करना है हर वाग जिसनी स्पीड पर मोटर को चलाना है ठीक है तो चलिए अब इसे स्टैंडबाई से रिलीज करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है वगा देखेंगे तो अभी हमारे पास है 623 अब हमारी मोटर जब चलेगी तो मैं पता चलेगा मोटर हमारी बैसे हमारी मोटर तो चल तो नहीं रही है अब देखेंगे तो मैं आपको दिखा तो नहीं सकते को कि हमने आउटओर पूरा कंप्लीट लगा रखा है उसका साउंड आपको नहीं आएगा तो अन हो चुका है यहां पर देखेंगे कंप्रेसर अन हो चुका है लेकिन इसका जो बेस है और यहां पर कोई अर्र नहीं है एलड़ी शायद आपको नहीं दिखाई दे रही होगी यहां कोई है अभी तक जो है और यहां पर अब देखेंगे तो आउटओर बंद हो गया कंप्रेसर हमारा बंद हो चुका है और यहां पर अर्र आएगा तो यानि कि अब चुझे इसमाल लेना चाहिए कि यह हमारा M.C.O. डड़ देखा जो हमारा ग्राउंड जो है वो नहीं दे रहा है कोगी हमारी टेस्टिंग में तो कोई भी फाल्ट है जो वो नहीं निकला तो चलिए एक चीज में आपको और बताता हूँ यहीं पर जो है वो सारे जो टेकिनिशन हैं नहीं बिचारे जो सीख रहे हैं वो हाथ खड़ा कर दे थे हैं कि भाई इसके अंदर थो M.C.O. यो है हमारा खराब है मैंने इसे कर लिया है डेचार अब जो है मैं इसको फिर स्याउन करने वाला हूं दिखेंगे और इस बार जो है आपको वह यह मोटर में रन करके दिखाऊंगा कि प्रावल हमारी कहां पर है अब द्यार रखिए यहां पर हमारी एक रिष्टर यह वाली रिष्टर है तो स्टेंड वाई से इसे रिलीज कर दिया है तो हमें क्या करना है मैं आपको बता देता हूं तो हमें रिष्टर के इस साइड रखना है M.C.O. वाली साइड के पर उप आप देखेंगे तो यहां पर जो है M.C.O. ने यह ग्राउंड दे दिया है और हमारी मोटर चलने लगी है क्यों चलने लगी जैसे ही मैंने पिन उठाई यहां से बंद हो गई और फिर से यहां पर मैं लगाता हूं तो यह मोटर चलने लगी तो आई होब आपको जो है यह फॉल्ट जो है वो समझ में आगया होगा कि हो क्या रहा है दीखिए मैंने जैसे यहां पर लगाई मोटर चलने लगी जैसी फिन हटा है तो यह अब एमसी उने ग्राउंड तो यहां से दे रखा है आप देखते हैं मुल्टिमेटर के अंदर यह लुग कर देखिए और आप डिस्चारज कर लें अब मैं क्या करने वाला हमारी यहां पर जो रिइस्टर है उसे हम अच्छे से शोल्डरिंग कर देंगे वैसे आपको जी चेंज करनी है मैं इसे बाद में जेंज करूंगा आपको कभी भी जो है और वहां पर नहीं लग वैसे और तो गया रहा है इसके अंदर है नहीं यहीं पर जो है हमारा पॉर्ट था तो इसे जो है मैंने वह स्टेंडवाइस से रिलीज कर दिया है अब हमारी अगर मोटर चलेगी तो हमें पत्था चल जाएगा तो दो तो कभी कभी कुछ से भी फाल्ट नहीं होता है जिसकी बज़े से नए टेकनीशन जो है वो फरिशान हो जाते हैं कि वहीं सब कुछ सही है लेकर फिर भी जो सोल्यूशन है वो नहीं हो रहा है अगर आप देखेंगे तो अभी अपने आप मोटर चलने लगी फरस्ट में अब इसके बाद जो है वो कंप्रेसर भी जो है आउन हो जाएगा तो कंप्रेसर भी हमारा आउन हो चुका है और पेर जो है मैं दीरे दीरे बढ़ रहा है तो मैं आपको वो दिखाना जाहूंगा यह हम पर और यहां पर है हमारी मोट दोस्तों मिलेंगे एक नए वीडियो में